नोस्तो नमस्कार स्वागते एक बाब फेसे आज की बड़ी और ताजा ख़वरों में आपको बता दें के किसानों ने यूपी मिसन का किया एलान लखनों पहुंचे कई बड़ी नेता बनाई बड़ी रणानी थी वहीं करणाल में किसानों ने आंदोलन और तेज करने की दी कड़ी चेतावनी, बुलाई सभी राजनितिक दलों की बैठक, वहीं सपा का गोशना पत्र, मैला और किसानों पर जाधा ध्यान, बाटेंगे फिरी में लेप्टोप और स्मार्टफॉन, वहीं जीत के लिए अखले ममता बना जी ने दाकिल किया ना मांकान, 30 सितंबर को होगा मतदान, वहीं बंगाल में भाजपाने जारी किये उमीद्वारों के नाम, ममता बना जी के सामने प्रिंका टिबरेवाल को दिया गया मौका, वहीं बीजेपी का बड़ा एलान, आज से सुरू होगा उत्तर सारी भी AI MIM में होंगे सामेल, असादुदीन OVC ने भेजा आओ पर, और भी बड़ी खबरों को जानने के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सस्क्राइब कर लें और गंटी बटन जहु दवा दें, महीं पहली बड़ी खबरा, किसानों ने किया, UP मिसन का एलान, ल साई किसान संगठन के अध्यचित तजिंदर सिंग विर्क समेत कई बड़े नेता सामिल हुए, बैठक में 27 तारीक को होने वाले भारतबंद के संबंद में चर्चा की गई, और इसे एत्यासिक बनाने की तयारी की गई, इस मौके पर क्रांतिकारी किसान यूनियन, और हरियाना में समन्वे हो चुका है, इस कारिकरम में सेयुत किसान मोचा के आहवान पारा, यूपी के सभी किसान संगठनों को भी बुलाए गया, इस अंदोलन को देश्यापी बनाने के लिए उत्तर प्रदेश महत्मून है, आपको बता दें कि फिलाल किसानों ने एलान क दिया है कि 27 तारीक को होने वाला भारत बंद एतियासिक बंद होगा, आउडी बड़ी कवर करनाल में किसानों ने आंदोलन और तेज करने की दी कडी चेतावनी बुलाई सभी राजनितिक दलों की बैठक, यह आपको बता दें कि फिलाल हरियाना के करनाल में किसानों का दर दियार नहीं है, पंजाब चुनाब को लेकर चंडिगर में 32 किसान संगठनों की बड़ी बैठक हुई, इस बैठक में BJP को छोड़ कर सभी दलों को नियोता दिया गया था, पंजाब कॉंग्रेस के अध्यचिन नवजोत सिंग सिद्धू समेथ, आमादमी पार्टी और स्र पंजाब की सियाईसी जमीन पर हलचल पैदा करने की तैयारी कर ली है, राजनीती से दूर रहने का दावा करने वाले किसान संगठनों ने राजनेतिक दलों पर दवाब बनाने की नई रणनीती तैयार की है, और आज इसी मुद्दे पर चंडिगर में किसान संगठनों की किसानों ने प्रसासन को 11 सितंबर के बाद आंदोलन औरतेज करनी की कडिचेतावनी दी है, करनाल में मिनी सच्चिवाले के बाहर किसानों की तादत लगातर बढ़ती जा रही है, रात में भी किसानों की संख्या में कमी नहीं आ रही, उनकी सेवा में SGPC के सेवादार भी किसानों ने साफ कर दिया है कि उनकी मांगें पूरी होने ताख वो डटे रहेंगे, करनाल में जमे किसानों की मांग है कि 28 अगस्त को किसानों पारा लाटी चार्ज का आदेज देने वाले SDM पर तुरंत कारवाई हो, लेकिन सरकार का कहना है कि जाच के बाद जो दोसी पाय जाए जाएगा, उस पर कारवाई होगी और जाच किसानों की भुमिका की भी होगी। कराने पर स्टांप ड्यूटी पर जाधा रिबेट और नौकरियां तयार करना सामिल हो सकता है। गोश्तना पत्र का फोकस किसानों रोजगार निर्मार के साथ महला स्वास्त और शिक्षा पर होगा। फिलाल लोगों के साथ जो वादे किये जाएंगे उन्हें लेकर जमीन इस तरपर डेटा जुटाने और योजना की संभाविता का काम किया जा रहा है। इसे अक्टूबर के अंत में पूरा कर दिया जाएगा जबकि तारीक की गोश्तना पार्टी नितरत की तरब से की जाएगी। जानकारी मिली है कि गोश्तना पत्र का सबसे मुखेसा छात्रो को लेकर हो सकता है। सपा के पुराने सासन की तरह उन्हें केवल लैप्टॉप ही नहीं बलकि ऐसे समय में फिरी में मुबाइल में मिलेगा। आपको बता दें कि फिलाला समाजवादी पार्टी के अद्यच अखले सियादव ने साफ कर दिया है कि इस बारा लैप्टॉप और फ्री में मुबाइल दिये जाएंगे। अब अद्र टिपड़ी करने का भी आरोप है। ये थी अब तक की बहुत बड़ी खबर हैं। आज के लिए बस इतना ही। यूपी में इस बार किसकी सरकार बनेगी। अपनी राय हमें वीडियो लाइक कर कॉमेंट बॉक्स में जहूँ दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरपया चैनल को सब्सक्राइब कर गंटी बटन जहूँ दवा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हेंद जय भारत।